आप सभी का स्वागत है। NEET Result जारी होने के बाद लगभग सभी स्टूडेंट्स वेट कर रहे हैं MCC all India quota registration के बारे में और स्टेट Counselling Registration को लेकर। अभी मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि एमसीसी ऑल इंडिया 15% का रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट हो सकता है। तो देखिए फ्रेंड, वैसे तो रिजल्ट जारी होने के 12 टू 13 डेज आफ्टर MCC registration शुरू कर देता है। और एक बात मैं आप सभी को बता दूं, जब एनटीए ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर किया था उन दो स्टूडेंट्स के रीनीट एग्जाम को लेकर, तो उसने लेटर में मेंशन किया था काउंसलिंग को लेकर 15%, उसमें 17 नवंबर डेट दिया था। हालांकि उससे 2 से 3 दिन रिजल्ट में डिले हो गया, लेकिन आप सभी एक्सपेक्टेड डेट लेकर चले 17 नवंबर के आसपास। 17 नवंबर के आसपास एमसीसी का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। आई बात समझ में। और एक बात मैं आप सभी को बता दूं, रजिस्ट्रेशन के लिए आपको ओनली 8 टू 9 डेज का समय दिया जाएगा। हर एक साल इतना ही दिन का समय दिया जाता है। और मैं आपको बता दूं, इसलिए मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में कहा था कि आप सभी ऑल इंडिया 15% का चॉइस फिलिंग करने के लिए कॉलेज का रैंकिंग बना लें। 40 टू 50 कॉलेज का रैंकिंग बना लेंगे तो आपका हो जाएगा, उसी में टॉप 10 में कोई ना कोई कॉलेज आपको मिल जाएगा। आपको मुझे पता है थोड़ा डिफिकल्ट होगा, लेकिन एक बार आप सभी बना लें। 11 या 12 नवंबर को मैं एक वीडियो अपलोड करूंगा, उसमें इसको लेकर कुछ डिटेल में और बात करेंगे, चॉइस फिल और रैंकिंग को लेकर। तब तक आप सभी बना लें। और एक बात मैं आप सभी को बता दूं, नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत इंपॉर्टेंट पीडीएफ आपको शेयर करूंगा, उसमें ऑल इंडिया कोटा को लेकर जितने भी आपके मन में डाउट्स होंगे सब कुछ क्लियर हो जाएगा। आप मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें या मैं वीडियो में आप सभी को इन्फॉर्मेशन जरूर दे दूंगा। तो फ्रेंड, आप सभी 17 नवंबर एक्सपेक्टेड डेट लेकर चले रजिस्ट्रेशन ऑल इंडिया 15% काउंसलिंग को लेकर। और हाँ, ये काउंसलिंग के बाद भी स्टेट वाले बहुत जल्द शुरू कर देंगे, साथ ही साथ लगभग कुछ ही दिनों में शुरू कर देंगे बहुत जल्द, ठीक है। तो आप सभी हमारे साथ बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, प्रत्येक स्टेट्स के बारे में आप सभी को अपडेट मिलेगा। Thank you.